आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के विजय अभियान की व्यूहरचना रचने वाले कांग्रेस नेता टी एस सिंहदेव को मुख्यमंत्री बनाने के लिए उनके समर्थक तैयार हैं। वहीं इस मसले पर कांग्रेस में खेमेबाजी शुरू हो गई है। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस का जन घोषणा पत्र तैयार करने के लिए जब टी एस सिंहदेव प्रदेश का चप्पा चप्पा छान रहे थे, तब किसी ने सोचा भी नहीं था कि कांग्रेस को इतनी बड़ी सफलता छत्तीसगढ़ में मिलेगी। छत्तीसगढ़ में इक्यावन सीटें सामान्य वर्ग से हैं, उनतीस सीटें एसटी के लिए हैं और 10 सीटें एससी वर्ग के लिए आरक्षित हैं। करीब 25 विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जहां पिछड़ा वर्ग के मतदाता निर्णायक भूमिका में होते हैं। हालाँकि ये भाजपा, कांग्रेस और कुछ स्थानीय दलों में बटे हुए लोग हैं। पंद्रह साल के लंबे वनवास के बाद छत्तीसगढ़ में कांग्रेस ने जबरदस्त वापसी की है। इधर राज्य में कांग्रेस के कुछ नेताओं ने अभी से पिछड़ा वर्ग से मुख्यमंत्री बनाने की मुहिम छेड़ दी है। कांग्रेस में ही आदिवासी मुख्यमंत्री बनाने की मांग पहले से भी उठती रही है। इस दफा भी ये मांग उठ सकती है, खास तौर पर तब जब पिछड़ा वर्ग से मुख्यमंत्री की बात उठाई जाएगी। यानी कांग्रेस अगर लोकसभा चुनाव की दृष्टि से राज्य में जातिगत राजनीति को आगे बढ़ाती है तो निश्चय ही यह उसकी बड़ी भूल साबित होगी। छत्तीसगढ़ की राजनीति में जातिगत समीकरण कभी भी कारगर साबित नहीं हुए। कांग्रेस ने राज्य बनाने के बाद जातिगत आधार पर अजीत जोगी को सीएम बनाया, मगर तीन साल बाद हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को करारी हार का सामना करना पड़ा। भाजपा ने सामान्य वर्ग से डॉक्टर रमन सिंह को सीएम बनाया। अगले दो विधानसभा चुनाव में राज्य के मतदाताओं ने फिर रमन सिंह के नेतृत्व को ही स्वीकार किया। हालाँकि इन दोनों बारों में आदिवासियों पिछड़े वर्ग से मुख्यमंत्री बनाने की मांग कुछ जातिगत आधार पर उठती रही। राजनीति के पक्षधर नेता इस बात को उठाते रहे, बावजूद इसके छत्तीसगढ़ की जनता ने रमन सिंह के नेतृत्व को प्रमुखता दी। छत्तीसगढ़ में इस विधानसभा चुनाव में भाजपा का नेतृत्व रमन सिंह कर रहे थे तो कांग्रेस का नेतृत्व टी एस सिंहदेव कर रहे थे। भाजपा ने रमन सिंह को अगला मुख्यमंत्री घोषित किया था तो कांग्रेस ने अघोषित रूप से टी एस सिंहदेव को मुख्यमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट कर दिया था। यानी राज्य की जनता ने जो मतदान किया वो इन दो चेहरों के आधार पर ही हुआ। मतदाताओं ने कांग्रेस से टी एस सिंहदेव को मुख्यमंत्री का कैंडिडेट मानकर कांग्रेस के पक्ष में जमकर मतदान किया।
एग्जिट पोल कांग्रेस को 35 से लेकर पैंसठ दे रहे हैं, तो किस एग्जिट पोल को माना जाए? स्वाभाविक है कि अलग-अलग कंपनियों के साथियों ने जो एग्जिट पोल किया है वो वस्तुस्थिति से भिज्ञ नहीं हो पाए हैं, क्योंकि रिजल्ट 35 से पैंसठ कैसे हो सकता है किसी पार्टी के लिए? भाजपा के लिए 21 से लेके बावन तिरपन तक का है, तो ये कैसे हो सकता है? तो होते होता है, अलग-अलग तरीके से आकलन किया गया, सही आकलन सभी का सही आकलन नहीं हो पाया है।
इन्हीं आंकड़ों के बीच में रिजल्ट आना है और मेरा अभी भी यही मानना है कि कांग्रेस को बावन से ऊपर सीटें मिलेंगी, स्पष्ट बहुमत कांग्रेस का आएगा।
ऐसी स्थिति में अगर कांग्रेस टीएस सिंहदेव की अपेक्षा पिछड़ा वर्ग या आदिवासी वर्ग से मुख्यमंत्री बनाती है तो निश्चित तौर पर लोकसभा चुनाव में उसे बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है। जन घोषणा पत्र को तैयार करने में विभिन्न वर्ग, समाज और हर तबके के एक लाख से ज्यादा लोगों से टीएस सिंहदेव ने संपर्क किया था। आम मतदाताओं को जन घोषणा पत्र ने बेहद प्रभावित किया। इधर पूरे राज्य में करीब पचास जनसभाओं को संबोधित कर टीएस सिंहदेव ने कांग्रेस के पक्ष में बेहतर माहौल बनाने में खासी भूमिका अदा की, जबकि कांग्रेस के चुनाव संचालक चरणदास महंत महज दस आम सभा ही कर सके। कुल मिलाकर पूरा का पूरा छत्तीसगढ़ का चुनाव टीएस सिंहदेव के इर्द गिर्द रहा।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।